अस्सलाम वालेकुम। बहुत ही ज़बरदस्त totkay, video को आखिर तक ज़रूर देखें। अगर सेब को खाली पेट खाया जाए तो ये कब्ज़ से निजात दिलाता है। बड़े पेट में खाया जाए तो ये कब्ज़ पैदा करता है। हज़रत अली का फरमान है, मोहताजी और गुर्बत सात चीज़ों से आती है। एक, जल्दी जल्दी नमाज़ पढ़ने से, खड़े होकर पानी पीने से, मुंह से चिराग बुझाने से, आस्तीन दामन से साफ़ करने से, असर के बाद घर में झाड़ू लगाने से, दांतों से नाखून तोड़ने से, नमाज के बाद फजर की नमाज के बाद फ़ौरन सोने से। शुगर कंट्रोल में ना रहती हो तो दालचीनी का पाउडर लें और सालन पर डालकर खाएं, इंशाअल्लाह शुगर कंट्रोल हो जाएगी। गर्म या मीठी चीज़ों के बाद पानी नहीं पीना चाहिए क्योंकि ऐसा करने से दांत जल्दी ख़त्म हो जाते हैं। खजूर को नाश्ते में खाओ ताकि तुम्हारे अंदरूनी जरासीम का ख़ात्मा हो सके। सफ़ेद मुर्ग की आवाज़ जहाँ तक पहुँचती है वहाँ से जिन्नात दूर चले जाते हैं। सबसे बेहतरीन खाना रोटी है। सबसे बेहतरीन फल अंगूर है। लहसुन खाने के बाद खुश्क धनिया चबाने से मुंह से बदबू नहीं आती। लहसुन को पीस कर पानी में घोल कर पीने से ख़तरनाक बीमारियों से दूर रह सकते हैं। ज़्यादा अंडे खाने से चेहरे पर झाइयाँ पड़ जाती हैं। जो दमा का मरीज़ हो इसे चाहिए कि वह अजवाइन खाने में इस्तेमाल करे। गले के दर्द के लिए दूध से बेहतरीन कोई चीज़ नहीं। जो शख्स ज़ाइफ़ हो जाए या बूढ़ा हो जाए उसे चाहिए, या बहुत कमज़ोर हो जाए इसको चाहिए गोश्त दूध में पका कर खिलाया करो, इसमें बहुत ही ज़्यादा ताकत होती है। जब घर में गोश्त बनाकर खाओ तो हड्डियों को मुकम्मल साफ़ मत किया करो क्योंकि इसमें जिन्नात का भी हिस्सा मौजूद होता है। अगर हड्डियों को मुकम्मल साफ़ करोगे तो वो तुम्हारे घर से कीमती चीज़ चीज़ें ले जाएंगी। मसूर की दाल खाने से इंसान नरम दिल हो जाता है। जो लोग मसूर की दाल कसरत से इस्तेमाल करते हैं इन्हें बहुत जल्द रोना आता है। पानी ज़्यादा पीकर फल का इस्तेमाल मत किया करो क्योंकि इससे मैदे में दर्द पैदा होता है। पहली बार गहरे रंग के कपड़े धोते वक्त ठंडे पानी में नमक डाल दें, इससे कपड़े का रंग पक्का हो जाता है। चाय का एक छोटा सा चम्मच देसी अजवाइन दिन में एक बार पानी के साथ इस्तेमाल करने से चेहरे का रंग निखरता है। पेट के अमराज ख़त्म होते हैं, जिस्म में चुस्ती पैदा होती है। बवासीर के लिए बेहद फ़ायदेमंद है। हरी सब्जियां पालक, मटर, मूली, साग, सलाद के पत्ते खाने से डिप्रेशन से छुटकारा पाया जा सकता है। पालक, साग और मेथी से जिस्म की थकावट, सुस्ती दूर होती है। हरी सब्जियों के इस्तेमाल से डिप्रेशन के मर्ज़ में पचास फ़ीसद तक कमी लाई जा सकती है। काले ज़ीरे को गर्म पानी में शामिल करके पिएं, इससे गैस की शिकायत दूर हो जाती है। जिगर, पित्ता और निज़ाम इन्हज़ाम के लिए बेहद मुफीद है। जिन लोगों के गले में टॉन्सिल्स का मसला हो जाता है या दर्द रहता हो, शहतूत खाएँ। अगर ये ना हो तो इसका शरबत तूत स्याह का इस्तेमाल करें। ये गले और खांसी को ठीक करता है। बलगमी खांसी से निजात पाएँ। बादाम के मगज़ के साथ दाने पीस लें, थोड़ी सी उसके अंदर चीनी मिलाकर सुबह शाम खाएं। चंद दिन में बलगमी खांसी दूर हो जाएगी। और पुदीने का मुसलसल इस्तेमाल जिल्द के दाग धब्बों को ख़त्म करता है, दानों से निजात दिलाता है। बाज़ औक़ात सर में खुश्की होने की वजह से नींद नहीं आती, ऐसे में सर की मालिश करें। ऐसे में सर की मालिश करना बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। मालिश करने के बाद सुकून महसूस होगा और नींद भी आ जाएगी। मेरे पास कमर दर्द के मरीज़ों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा है। कीकड़ के जो नए पत्ते निकलते हैं इनको तोड़कर छाँव में खुश्क कर लें और इनको कूट कर पीस कर सफ़ूफ बना लें। एक चम्मच पानी के साथ लें। कमर दर्द के मरीज़ों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मंद है। अगर आप अपने गुर्दों को बेहतर बनाना चाहते हैं तो सोने से कबल बाथरूम से फ़ारिग हो लें। अगर हलक में मछली का कांटा फंस जाए तो गुड़ खाना चाहिए। अगर गले में ख़राश रहती हो तो अद्वियात से वक्ती फ़ायदा होता है, इसलिए हर वक्त काली मिर्च मुंह में चबाने से अफाका हो जाता है। दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाकर पीने से खुश्क खांसी से निजात मिल जाती है। जुराबों पर अगर जूतों की पॉलिश लग जाए तो सुहागा मलने से दाग दूर हो जाते हैं। अक्सर सर्दियों में होंठ पक जाते हैं तो इसके लिए गाय का कच्चा दूध होंठों पर लगाएं, होंठ बिल्कुल भी नहीं फटेंगे। प्याज का रस बालों पर मलने से जुएँ ख़त्म हो जाती हैं। नीम के पत्ते पीस कर चेहरे पर लगाने से चेहरे के दाग धब्बे ख़त्म हो जाते हैं। चावल उबाल कर इसका पानी रख लें। इस पानी से इस पानी से और थोड़ा सा पानी मिलाकर कपड़ों को कलफ लगाएं। अगर आपको भूख ज़्यादा लगती हो तो ज़ैतून के तेल की खुशबू सूंघ लें, इससे ज़्यादा भूख नहीं लगेगी। नारियल का पानी दिन में तीन बार पीना जोड़ों के दर्द के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाता है। अगर कान में शदीद दर्द हो रही हो तो दर्द के लिए अगर आपके कान में दर्द हो तो लहसुन को 10 सेकंड तक माइक्रोवेव में रखें और इसको एक सिरे पर विक्स लगा लें और इसे कान में रखने से दर्द फौरी ख़त्म हो जाता है। सर दर्द के लिए थोड़ी सी विक्स कपड़े पर लगाकर नाक के पास रख लीजिए, सुकून मिलेगा। मगर रोज़ाना छाइयों पर विक्स लगाकर सो जाने से एक महीने में वाज़ेह फ़र्क महसूस होगा। अगर आपकी जिल्द बहुत खुश्क है तो कुछ अरसा जिल्द पर विक्स लगाने से जिल्द की नमी लौट आएगी। सफ़ेद रंग वाले फर्नीचर से दाग धब्बे साफ़ करने के लिए ठंडे पानी में थोड़ा सा सिरका मिलाकर इस्तेमाल कीजिए। अगर पौधों को कीड़ा लग जाए और फिर किसी बर्तन में थोड़ा सा पानी डालकर इसमें साबुन डाल दें और इससे पानी में झाग बना लें। अब इस पानी को पौधों के पत्तों पर छिड़क दें, कीड़े ख़त्म हो जाएंगे। अगर सब्जियों के अचार को ज़्यादा देर तक महफूज रखना हो तो अचार में अंगूर के कुछ दाने डाल दें, इससे अचार खुशनुमा जायका हो जाएगा। खाना गरम गरम खाने से मैदा कमज़ोर हो जाता है। अदरक का ज़्यादा इस्तेमाल करने से मैदे की तेज़ाबियत और पेट में दर्द, सीने की जलन का बाइस बनती है। जो लोग कद्दू खाते हैं इन्हें पुरसुकून नींद आती है। मुंह धोने से पहले चेहरे पर खीरे और लीमू का मिलाकर लगाया जाए तो झुर्रियाँ नहीं पड़ेंगी। कीमा पकाते वक्त अगर इसमें चर्बी ज़्यादा नज़र आ रही हो तो इसमें छोटी सी एक गाजर डाल दें। जब पककर तैयार हो जाए तो गाजर इसमें से निकाल दें, ज़्यादा चर्बी महसूस नहीं होगी। चाय पीने से पेशाब में यूरिक एसिड की तादाद बढ़ जाती है। चाय पीने से जोड़ों के दर्द में इजाफ़ा हो जाता है। कमर का दर्द शिकार अफराद फ़र्श या तख्त पर सोने की आदत को अपनाएं, इससे कमर दर्द में अफाका हो जाएगा। जो लोग कब्ज़ से परेशान हैं वो बड़े गोश्त का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें। थोड़े से नीम के पत्ते लेकर किसी कपड़े में लपेट लें और सरसों का तेल इसमें डालें। रात को सोते वक्त इन्हें अपने सीने पर बांध लें, इससे आपको सांस का मसला नहीं होगा। अगर मसला होगा भी तो हल हो जाएगा। मेहंदी का दाग कपड़ों पर अगर लग जाए तो टूथपेस्ट में ब्लीच मिलाकर धोने से फ़ौरन दाग दूर हो जाता है। अगर कपड़ों पर स्याही का निशान पड़ जाए तो ऊपर लीमू रगड़ने से स्याही का दाग उतर जाता है। अगर गुर्दे की पथरी से आप बचना चाहते हैं तो घर में चावल का इस्तेमाल कम से कम कर दें। अगर किसी को बुखार चेक करना हो तो स्टील का चम्मच लें, जिसको बुखार हो इसके मुंह पर चंद मिनट के लिए रख दें। कुछ देर के बाद निकाल कर देखें, अगर चम्मच का रंग थोड़ा थोड़ा सा पीला पड़ गया है तो समझ लें कि आपको बुखार कम है। अगर चम्मच का रंग तेज़ पीला है तो समझ लें कि आपको बुखार ज़्यादा है। हरी प्याज ज़ियाबतीस को कंट्रोल करती है। हरी प्याज इस्तेमाल करने से मैदे की गर्मी ख़त्म हो जाती है। बंद गोभी के पत्ते और इसका सालन बवासीर के मरीज़ों के लिए बेहतरीन ग़िज़ा है। यूरिक एसिड बीमारी की सबसे बड़ी वजूहात में सिर्फ गोश्त, गुर्दे, कपूरे और चिकनाई से भरपूर खाने वगैरह शामिल हैं। वर्जिश से दूरी है। दिल की बीमारी भी अंदर ही अंदर अपना काम कर जाती है और अक्सर मरीज़ को खबर ही नहीं होती कि वो दिल का मरीज़ बन चुका होता है। तब तक ये बीमारी दिल में खून ले जाने वाली शरियानों को बंद कर चुकी होती है। आलू के टुकड़े काट कर हाथों पर मलने से हाथ बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत चमकदार हो जाएंगे। हाथ और पाँव खूबसूरत नज़र आने लगेंगे। लीमू का रस या सिरका हम वज़न लेकर लोशन सा बना लें और हाथों की रंगत निखारने के लिए बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दे, बेल के बटन को प्रेस कर दे ताकि हर वीडियो आपको न्यू मिल सके। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। इसी तरह की न्यू इन्फॉर्मेशन आपके लिए लाती रहूँगी। दुआ दीजिए, दुआ लीजिए। खुदा।